रामपूर नगर पाल का परशद में अध्यक्ष व उपदक्स की कुर्सी लंबेस में से रिक्त चल रही है इसी तरह आठ माँ पूर्ब कार्यकारी अधिकारी का तबादला होने के बाद अतिरिक परवार तेस्दिलदार के पास है इस मस्या को लेकर कांग्रेसी पारशदों ने रामपूर में पत्र कर बायता की और कहा कि एक सब्ता के बीतर अध्यक्ष चुन्ने की प्रक्रिया शुरू नहीं हुई तो ब्लोग कांग्रेस शेहरी कांग्रेस और पारशद अंदोलन करेंगे रामपूर नगर पालिका परशद में अध्यक्ष पो उपाध्यक्ष की कुर्शी लंबेस में से रिक्ट चल रही है इसी तरह आठ मापूर कारेकारी अधिकारी का तवादला होने के बाद आतिरेक प्रभार तहसिलदार के पास है इस मस्या को लेकर कॉंग्रेसी पारशदों ने रामपूर में पतरकार वारता की एक सब्ता के भीतर अध्यक्ष चुनने की प्रक्रिया शुरू नहीं हुई तो ब्लोक कॉंग्रेस शेहरी कॉंग्रेस और पारशद आंदोलन करेंगे उलेकनी है कि बीते बर्ष नवंबर में कॉंग्रेसी पारशदों ने अपने ही पारटी के अध्यक्ष की खिलाफ और विश्वास प्रस्ता पास कर अध्यक्ष को पत से हटाना था उसके बाद अध्यक्ष पत की कुर्सी अब तक खाली है इसी तरह नगरपरशद में उपाध्यक्ष का पत भी फिलहाल ट्रिक्थ है परिशद में कारेकारी अधिकारी का अधिरिक प्रभार भी तैसिलदार रामपूर के पास है कॉंग्रेसी पार्षदों ने पतरकार वारता में नगरपरशत अध्यक्ष उपाध्यक्ष की कुरसी खाली होने पर बिकास कारी ठप होने का आरोप लगाया है नगर परशद के पांच कॉंग्रेसी पार्शदों ने रामपूर में पतरकार वार्दा के दुरान भाजबा सरकार पर आरोप लगाया कि जान बूश कर रामपूर में अध्यक्ष की ताजबोशी नहीं करा जा रही है जबकि कॉंग्रेस के पास प्रत्याशी और प्रयाप्त उन्होंने कहा कि रामपूर की जनता के साथ बेदवाव किया जा रहा है उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि अंतराश्ट्री लभी मेला आज तक के इतिहास में नगरपाली का परशित करवाती रही लेकिन इस बार प्रशासन ने इसका आयोजन किया उन्होंने कहा कि की ताजबोशी के लिए प्रक्रिया नहीं शुरू होती है तो कॉंग्रेस नगर परशद पारशद मिलकर अंदोलन करेंगे। कॉंग्रेस के पूरे नंबर है, हम पांच है यदि वैसे तो हम छे है यदि अभी एक स्टे है हमारे पास यदि उसको भी दर्कनार करते हैं फिर भी हमारे पास बिलकुल कोरम पूरा है तो हम कल ही S.D.M. रामपूर के पास गेते वो कहते कि वे D.C. से इसका आप जवाब जबकि पंचाइती राज एक्ट में आपको मालूम है, आप सब पर बुद्ध जनता है, एक मिने के अंदर कोई भी संस्ता या कोई भी पंचाइत, कोई भी नगर परशद है, चुनने के एक मिने के बाद वहां पर कारे बाद दिया जाता है और वहां की मीटिंग रखी जात यहां एक एक बड़ा एत्यासिक है हिमचल परदेश को, जिस रामपूर ने छे बारी हमारे राजा साब वीरबदर सिंग ने हिमचल परदेश को एक सुत्र में परोया है, उसमें चाहे आपका किनौर हो, चाहे मीरपूर हो, कांगडा हो, रोडु हो, कहीं भी बेदवाव न नहीं देखा, उन्होंने यह नहीं देखा, कि यह बीजेपी से स्वंधित लोग है, यह फ्लानी पालिटी के, उन्होंने सब का विकास लेके काम किया है, और उदर एक शर्म की शर्म से कह सकता हमें, जैराम जी को बड़े अच्छे मुके मंत्री के तोर पर हमने जाना था, और हम चाते भी उन से बड़ी उमीदे थी, लेकिन क्या उनको नहीं दिखर है, रामपुर्वु शहर, सबसाल से यहां पर विकास करें, ठप पड़े, चायो गलिया हो, नालिया हो, स्ट्रीट लाइट हो, सिवरे जो पार्किंग बन के तियार है, आपके सामने डेर साल से, इसका उदगाटी नहीं हो रहा है, सब्जी मंडी के काम रुका पड़ा है, तो मेरा यही कहना है, प्रशासन से, वो बहत्तिय जनता पार्टी के कटपुतली ना बन करके, यहां के एक, बलब, दोनों तर्प का माप दंड देखते हुए, जनता का फैसला जो एक अपते के अ बक्तो चला एक छोड़ी से ब्रेक काये मिलते हैं ब्रेक के बाद